बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस वीडियो में एक बहुत ही यूनिक और इंटरेस्टिंग टॉपिक है। कभी आप लोगों ने नहीं सुना होगा कि किसी ने सात बार Hair Transplant किया हो। तो जावेद मेरे साथ बैठे, बस इसके साथ तकरीबन दोस्ती हुई है, दो तीन दफ़ा आया, मैंने मना किया, मैंने कहा और ट्रांसप्लांट नहीं करो, लेकिन मुझे पता है 2018-19 में इससे मुलाकात हुई थी, उसके बाद भी उसने एक ट्रांसप्लांट किया। तो जावेद जो है ना वो बेसिकली टीचिंग करते हैं और क्रिकेट भी खेलते हैं, तो इस पे जाते हैं। लेकिन एक बात याद रखें, जिस तरह मैं कहता हूँ कि Hair Transplant एक कैमोफ्लाज है कि आपका जो गंजापन है वो ख़त्म हो जाए, सर पे इतने बाल आ जाए कि गंजा नज़र ना आए, आ, तो फिर आपके लिए ये रिज़ल्ट काफ़ी है। अगर आप दस बार भी कर ले उस तरह नहीं बनती जिस तरह अल्लाह ने बनाए होते। मैं हमेशा वीडियोस में कहता हूँ जो रिज़ल्ट हम दिखाते हैं वो बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स होते हैं, ख़राब रिज़ल्ट कोई नहीं दिखाता है वीडियो में। मेरे भी इस तरह रिज़ल्ट होंगे जिस तरह जावेद कहे कि रिज़ल्ट अच्छा नहीं होगा, लेकिन वो उस जिसका डोनर अच्छा नहीं होते तो डेफिनेटली उसका रिज़ल्ट अच्छा नहीं आता है। कुछ लोगों का बॉडी रिस्पांस इस तरह होता है आ, जिसका डोनर भी अच्छा हो लेकिन रिज़ल्ट नहीं अच्छा आ जाता है। लेकिन आपका सर्जन अच्छा होना चाहिए, आपका काम ईमानदारी से होना चाहिए। अल्लाह पाक फरमाते कि आप लोग तख़म डाल दे फिर उसको उगाना मुझ पे छोड़ दे, तो जो भी तख़म ईमानदारी के साथ डाला गया तो वो अच्छा ग्रोथ करेगा, मेरा इतना यकीन है। तो जावेद का इसलिए इंटरेस्टिंग है, आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ क्योंकि मेरे चैनल पे अक्सर वो लोग हैं जिसको एंड्रोजेनिक एलोपेशिया होता है और बालों के रिलेटेड मसले होते हैं, तो इसी वजह से जावेद आज जब आए तो मैंने कहा आज वीडियो बनाते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम जब ये आया था उस टाइम मेरा यूट्यूब चैनल नहीं था। तो ये टॉपिक मुझे इंटरेस्टिंग लगा। जावेद ने पहला Hair Transplant 2003 में किया था, FUT ऑपरेशन वाला। फिर उसके बाद इसने 2004 में किया था, फिर 2006 में किया था, तीन ऑपरेशन तो ये हो गए। फिर उसके बाद गया ये किसी सेंटर में, पाकिस्तान के तकरीबन जितने सेंटर है मेरे अलावा सबसे ट्रांसप्लांट कराया है इसने, ठीक है। तो फिर उसने 2009 में Hair Transplant कराया, FUT किया। अगर इसका डोनर साइट आप देख ले उसमें मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ कट्स लगे हुए हैं। फिर इसने किया 2011 में एक Hair Transplant कराया, वो भी ऑपरेशन वाला। फिर 2012 में इसने कराया, फिर वो भी ऑपरेशन वाला। फिर उसके बाद 2019 में किया। तकरीबन इसने टोटल सात ट्रांसप्लांट किए हुए, ये जो बता रहा है मुझे, और वाकई डोनर साइड में मल्टीपल स्कार्स भी है। तो आज इसका रिज़ल्ट मैं दिखाना चाहता हूँ। शुक्र ये है कि मेरा कोई इनपुट नहीं है, इसके सर में मैंने काम नहीं किया है, लेकिन ये बताना चाहता हूँ, देखो इसके अच्छे काफ़ी अच्छे बाल है सर पे। देखो इसने हेयर स्टाइल बनाया है, ठीक है, इतने डेंस नहीं है जितने अल्लाह ने बनाए थे।
तो लेकिन इसका जो है ना वो मसला हल हो गया, इसको कोई गंजा नहीं बोलते, हेयर लाइन इसका अच्छा है, बिल्कुल नेचुरल लग रहा है। बस सिर्फ ये कि नीचे है, ये अगर ऊपर होता तो आज इसका वर्टेक्स खाली ना होता। ये मेरे पास आया है वर्टेक्स को कवर करने के लिए, पहले भी आया था, मैंने मना किया था। अब दोबारा इसका यही कंसर्न है कि मैं टीचिंग करता हूँ, बोर्ड पे जब लिखता हूँ तो मेरा बैक नज़र आता है, क्रिकेट खेलता हूँ थोड़ी बहुत हवा आती है तो मेरा वर्टेक्स नज़र आता है। लेकिन अब ये वर्टेक्स के लिए परेशान है। जो हेयर लाइन मैं आप लोगों को हमेशा कहता हूँ कि इसको नीचे नहीं रखना चाहिए। आप लोग खुद देखें इसके अगर ये फिंगर ये हेयर लाइन ऊपर होता तो ये बाल आज इसके वर्टेक्स पे होते ना, तो इसका वर्टेक्स खाली नहीं होता। तो जावेद का वर्टेक्स मैं दिखाना चाहता हूँ जिसके लिए ये परेशान है, आ, और आप लोगों से ओपिनियन भी लेना है, सब कमेंट्स में हमें जवाब देंगे कि नेक्स्ट इसके साथ क्या करना चाहिए। ये आया है कि मुझे ट्रांसप्लांट कर दे, मैंने इसको ऑफ़र किया कि ट्रांसप्लांट छोड़ दे। मैंने कहा आपके आंखें जो है ना ये टिक करके दे दूँगा, यहाँ पे आपका बूढ़ापन आया है। इसका एज फिफ्टी टू ईयर है। तो इसका मैं आप लोगों को बैक से, जो मैं हमेशा कहता हूँ कि वर्टेक्स पे अच्छा रिजल्ट नहीं आते हैं, मुझे पता है वर्टेक्स पे बहुत सारे लोगों ने इसके बाल लगाए, लेकिन यहाँ तक फ्यूचर में इसके बाल आ गए ये यहाँ तक, ये डोनर एरिया भी इसका खाली हो गया। अब ये वर्टेक्स के लिए परेशान है कि वर्टेक्स के लिए मेरे लिए सेशन कर लो, लेकिन मैं नहीं करना चाहता हूँ और इसको मैंने समझाया भी है। अभी डोनर दिखाता हूँ इसको, देखो इसमें स्कार नज़र आ रहा है, एक दो तीन चार स्कार, तो मैं ये काउंट करता हूँ। फिर ये जो स्कार है ये बहुत मोटा है, यहाँ से दो तीन दफ़ा एक सर इसी स्कार से लिया गया है। अब हाँ एक ऊपर भी स्कार है, ये बिल्कुल गलत जगह से किसी ने लिया, ये ऊपर है। इस स्कार से जितने FUT के ग्राफ्ट इधर आए थे वो ऊपर से गिरेंगे। तो आप लोग देख ले इसका वर्टेक्स। मैं जो हमेशा कहता हूँ कि वर्टेक्स पे अच्छा रिजल्ट नहीं आता है, वो सिर्फ रीज़न यही है कि यहाँ की स्किन हार्ड है, यहाँ पे बाल ग्रोथ बहुत कम करते हैं और अच्छा रिजल्ट नहीं आता है, लेकिन फ्रंट पे अच्छा रिजल्ट आना चाहिए क्योंकि फ्रंट की स्किन नरम होती है। अब ये आपके सामने है सात सेशंस का रिजल्ट्स, सेवन सेशन का ये रिजल्ट है, और वो भी FUT का, इसने FE कोई नहीं कराया है इसका। अच्छा यहाँ से कहते हैं FE यहाँ से चीन से भी किया है, दाढ़ी के बाल भी इसमें लगाए हैं, तो ये ऑप्शन भी ख़त्म हो गया। और ये इंटरेस्टिंगली इसने जो पहला सेशन किया था ना 2003 में, उस टाइम ये FE FUT इतने एडवांस नहीं था। उस टाइम मोटे मोटे पंच लेते थे, पचास पचास तीस तीस ग्राफ्ट होते थे। इसने वो वाला भी पहले किया हुआ है, इसमें वो ग्राफ्ट ऑलरेडी मौजूद है। तो जावेद से भी पूछते हैं आप लोगों को क्यों सज, क्या सजेशन देता है कि Hair Transplant के बारे में। इसका बहुत एक्सपीरियंस है, मुझे लगता है कि मुझसे भी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, क्योंकि ये 2003 से इस फील्ड में लगा हुआ है, ट्रांसप्लांट करवाता रहा और मैं 2011 से कर रहा हूँ, तो ज़ाहिर है इसका एक्सपीरियंस ज़्यादा है। तो जावेद से ओपिनियन शेयर करते कि हाँ ये ट्रांसप्लांट का रिज़ल्ट कैसा होना चाहिए और क्या एक्सपेक्ट करनी चाहिए, और थोड़ा आप लोगों को बता देगा। जी जावेद।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
हबीब साहब के पास आज मैं यहाँ पे आया हूँ, पहले भी आया था। आ, क्यों मैंने बता दिया कि पहले सात दफ़ा मैं सेशन ले चुका हूँ, लेकिन रिज़ल्ट जो है वो आपको इन्होंने पूरी दिखा दी है। मुझे मुझसे ज़्यादा आप लोग जज कर सकते हैं, डॉक्टर साहब खुद जज कर सकते हैं। आ, मुझे तो अच्छे नहीं लगते इसलिए इनके पास दोबारा आया हूँ। जो इन्होंने मेरी बात की कि एक तो मैं टीचिंग करता हूँ, दूसरे मैं एक प्लेयर हूँ, क्रिकेट भी खेलता हूँ, तो उसमें ज़रा मुझे अच्छा नहीं लगता इस तरह का लुक, ख़ासकर क्राउन एरिया जो है वो ख़ाली है तकरीबन। इस पर एक सेशन भी ले चुका हूँ क्राउन पे, लेकिन वो बहुत कमज़ोर है, पता भी नहीं चलता कि उस पर सेशन हुआ है। बहरहाल जिसको शौक़ हो, ये अक्सर असल में एक नफ्सियाती सा मसला है, जिसको शौक़ हो तो मैं तो सजेस्ट करता हूँ कि हबीब साहब के पास आए। मैंने इनके रिज़ल्ट देख लिए हैं, माशाअल्लाह बहुत अच्छी डेंसिटी भी है, लुक भी नेचुरल नज़र आती है, और भी अच्छे डॉक्टर है, लेकिन मैंने जितने देखे हैं इनका रिज़ल्ट मेरे ख़्याल में सबसे अच्छा है। आप बाकी आपको ये बताएं।
नहीं, जावेद की वीडियो में मेरा कभी ये गर्ज़ नहीं है कि आपको बोले कि आप मेरी तरफ आए, नहीं। आप जिस शहर में भी हो, जहाँ पे भी हो, आप अपने लिए क्वालिफाइड प्लास्टिक सर्जन ढूंढे, उसकी प्रीवियस रिजल्ट देख ले, उसका एक्सपीरियंस देखे, तो आप उस पर ब्लाइंडली ट्रस्ट कर सकते हो, वहाँ से Hair Transplant कर सकते हो। और मेरे पास आएंगे, मेरे क्लिनिक में मेरा वादा होता है हर मरीज़ के साथ कि धोखा नहीं होगा आपके साथ। बाकी मेरा मैसेज ये है इस वीडियो में कि अगर ट्रांसप्लांट दस दफ़ा भी किया जाए उसकी तरह नहीं, उस तरह नहीं होता है जिस तरह अल्लाह ने बनाया होता है। तो जावेद से मैं ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप लोगों को ये मशवरा दे देगा कि कितनी दफ़ा ट्रांसप्लांट करनी चाहिए और सेटिस्फेक्शन लेवल कितना होना चाहिए, ये जावेद से मैं एक्सपेक्ट करता हूँ।
अच्छा, एक तो डॉक्टर साहब ने बात की है, मैं इसलिए नहीं कह रहा कि डॉक्टर साहब की क्लिनिक में बैठा हुआ हूँ तो इनकी तारीफ़ कर रहा हूँ। जो चीज़ अच्छी होती है वो उसको अच्छा कहना चाहिए। सेशन की बात है, मतलब आ, अभी मैंने यहाँ पे एक क्लाइंट को देखा तो डॉक्टर साहब ने मैंने पूछा कि इसके कितने सेशन हुए, तो इन्हें बताया कि उसका सिर्फ एक सेशन हुआ है और माशाल्लाह वो इतने अच्छे बाल लग रहे थे कि उसका स्किन बिल्कुल उसमें छुपा हुआ था। तो मेरे ख्याल में डेंसिटी की भी बात होती है, दो तीन सेशन अगर किसी के बाल अच्छे, डोनर एरिया अच्छा है, तो मेरे ख्याल में उसका बहुत ही बेहतरीन जो रिजल्ट यहाँ पे आएगा इंशाअल्लाह।
तो मेरा मतलब यही है कि बस आपका सर कवर हो जाए, बाल आ जाए, आप गंजे ना हो, जिसमें आप हेयर स्टाइल कर सके। ट्रांसप्लांटेड बाल कभी इतने ज़्यादा नहीं होते जितने अल्लाह ने बनाए होते। इसको आप गीला कर दे, धूप में खड़े हो जाए तो उसमें स्किन नज़र आएगा, जितना भी अच्छा रिज़ल्ट हो, मेरा हो या किसी और का हो। तो जावेद से भी मेरी यही रिक्वेस्ट है इस वीडियो में कि आप इसी पे इक्तिफ़ा कर ले और ट्रांसप्लांट से बस मना हो जाए, ना करे, क्योंकि इसका डोनर साइड बहुत जो है ऑलरेडी स्कारिंग हुई है। अगर इससे और भी ग्राफ्ट लिए जाए तो इसको नुकसान होगा, इसका डोनर साइड एक्सपोज हो जाएगा। थैंक यू फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़।